So hey guys and welcome back to one MUFC, your daily dose of Manchester United. और सबसे पहले तो यार आप सभी को तहे दिल से शुक्रिया कि आपने one MUFC को इतना ज़्यादा सपोर्ट किया, इतना ज़्यादा प्यार किया है और आज हम टेन के सब्सक्राइबर्स पूरे कर चुके हैं। तो thank you so much guys. And Q and A round जो मैंने बोला था, जो मैंने कम्युनिटी पोस्ट में अपलोड भी कर दिया है, उस पर अगर अभी तक आपने जाके अपना क्वेश्चन पुट नहीं किया तो जाकर कर दीजिए। वो वीडियो होगी रिलीज, uh, मोस्ट प्रोबेबली सैटरडे या संडे में, तो वेट करिए उस चीज़ का। एंड कल एक इंटरव्यू दिया Cristiano Ronaldo ने, uh, Premier league प्रोडक्शन को, ठीक है ना, तो उसमें Ronaldo ने बहुत सारी चीज़ें कही। उस बीच Ronaldo ने एक स्टेटमेंट भी दिया कि I am not here to finish you know fourth, fifth, sixth और seventh with Manchester United, I am here to win trophies, I am here to make them successful again. अब इस, इस बात को लोगों ने दो तरीके से लिया। एक था कि भाई Ronaldo क्लब की स्थिति बता रहा है कि Ronaldo सेटिस्फाइड नहीं है क्लब की फंक्शनिंग से, and Ronaldo expects much better you know performances from the players and much better setup from the board itself. और कुछ लोगों ने इसको नेगेटिव वे में लिया। उन्होंने कहा कि Cristiano Ronaldo पब्लिकली आकर क्लब को नीचा दिखाने की कोशिश कर रहा है और अल्टीमेटली you know वो क्लब छोड़ने की एक तरीके से ओ, ओ, धमकी सी दे रहा है कि भाई या तो चीजें सुधार लो वरना मैं नेक्स्ट सीजन चला जाऊंगा। अच्छा, अब, अब आप मेरा अगर पर्सपेक्टिव इस बात पर you know जानना चाहोगे तो मेरा पर्सपेक्टिव ये है कि Ronaldo कहीं नहीं जा रहा, सबसे पहली बात तो। और दूसरी चीज ये, जो भी उसने उस you know interview में बोला है वो 110% बिल्कुल सही चीजें हैं कि आप देखो कि इस टाइम जो क्लब में जो, जो भी प्लेयर्स खेल रहे हैं, क्या वो इस क्लब के स्टेटस को मेंटेन करके रखे हुए हैं? नहीं। मैं और यहाँ पर खासकर मैं एकेडमी ग्रेजुएट्स का नाम लेना चाहूंगा क्योंकि ये वो प्लेयर्स हैं जो कि क्लब के रूट से जुड़े हुए हैं। आपने कल देखा एल क्लासिको में कि एकेडमी ग्रेजुएट्स ने आकर किस तरीके से बारसा को हेल्प की और एक एकेडमी ग्रेजुएट ने ही मैड्रिड को आकर वो गेम जितवाया। उसके साथ ही साथ अगर मैं बात करूं यहां पर यूनाइटेड के कल्चर की, तो एक टाइम पर था जब यूनाइटेड का नाम ट्रॉफीज के अलोंगसाइड गिना जाता था। आज 4 साल हो गए हैं, बल्कि 5 साल हो गए हैं, हमने कोई ट्रॉफी नहीं जीती है। एंड इस साल भी रियलिस्टिकली अगर मैं बात करूं तो मैं ट्रॉफी जीतता नहीं दिख रहा, मतलब इस सीजन में मुझे मेरा क्लब कोई ट्रॉफी जीतता नहीं दिख रहा। बट ऐसा नहीं है कि जीत नहीं सकते, बिल्कुल जीत सकते हैं। Ronaldo ने एक और बात कही कि जब मैं नया नया आया था तो यहाँ पर जो सीनियर्स प्लेयर थे वो हमेशा इस बात के लिए रेडी रहते थे कि भाई उन्हें you know इस सीजन क्या एक्सपेक्टेशंस मैच करनी है फैंस की। अभी वो चीज मिसिंग है क्लब में, वो विनिंग मेंटेलिटी मिसिंग है। एंड बहुत बहुत सही तरीके से उसने चीजें पुट की हैं कि भाई मैं प्रेसिडेंट नहीं हूं, मैं मैनेजर नहीं हूं, बट मैं एक प्लेयर हूं और मैं यहाँ इंटरव्यू में बैठकर वो सारी चीजें नहीं बोल सकता क्योंकि मुझे वो फ्रीडम नहीं है। और इनडायरेक्टली उसने इसमें you know Glazers का पर्दाफाश किया है, उन लोगों का भी पर्दाफाश किया है जो कि इस क्लब को अंदर से खोखला करते जा रहे हैं। ये प्लेयर्स जो कि इतने हाई वेजेस लेके खेल रहे हैं, बट उनको ये रियलाइजेशन नहीं है कि वो किस क्लब के लिए खेल रहे हैं, उनके ऊपर क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है और उनको क्या चीजें करनी है इस क्लब के लिए। मतलब आप खुद सोचो कि मार्कस Rashford अभी 200 के पर वीक के वेजेस पर हैं, एंथनी Martial 250 के पर वीक के वेजेस पर हैं, Harry Maguire जो कि हमारी टीम के कैप्टन है। इन सारे प्लेयर्स को एक एग्जाम्पल सेट करना चाहिए अच्छा खेलकर, because you are earning loads and loads of money, ठीक है ना। क्योंकि लास्ट सीजन जब David de gea नहीं खेल रहा था अच्छा, तो सभी ने David de gea के वेजेस को टारगेट करके उसकी परफॉर्मेंसेस को हाईलाइट किया था। But why we can't do the same thing about these so called English international players और the so called highly paid players? क्योंकि आप ये देखो कि कल्चर जो अभी यूनाइटेड का है, मैं अगर लिवरपूल की सिचुएशन से अगर अभी यूनाइटेड की you know situation compare करूं, वहां सलाह उनके लिए गोल पे गोल दाग रहा है, उनको चैंपियंस लीग जितवाई उसने, उनको Premier league जितवाई उसने, उनका मतलब 30 साल का अधूरा सपना उन्होंने पूरा किया। वहीं दूसरी तरफ Rashford is not performing to his level best and still the negotiation talks are going on कि भाई तुम कॉन्ट्रैक्ट रिन्यू कब कर रहे हो। सलाह जो डिमांड कर रहा है वेजेस वो फेयर इनफ है, क्योंकि जिस तरह का परफॉर्मेंस सलाह दे रहा है हर साल पिछले 4 सालों में, वो हमारे किसी प्लेयर ने एक साल भी नहीं दिया। दूसरी तरफ जो मार्कस Rashford की अभी मैं बात कर रहा हूं, Marcus Rashford is already on 200 K per week wages और कॉन्ट्रैक्ट रिन्यूएशन के बाद वो वेज उनका जाएगा कम से कम 250 के पर वीक पे। पॉल पॉग्बा जो अभी 275 कर पर वीक के वेजेस पर हैं, उनकी डिमांड है कि भाई मुझे 400 से नीचे वेज चाहिए ही नहीं है। एंड अभी दो, दो तीन दिन पहले, चार पांच दिन पहले एक न्यूज आई थी कि United are ready to offer Paul Pogba 500 K per week. अब सोचो अगर सलाह जैसा प्लेयर यूनाइटेड के पास होता तो यूनाइटेड भाई बिना कहे उसको सात सौ, साढ़े सात सौ के पर वीक वेजेस अलाउ कर देती, भाई उसको सैंक्शन कर देती, क्योंकि हम हैं ऐसे और इसीलिए प्लेयर्स हमको बेवकूफ समझते हैं। इस क्लब का जो स्टेटस था एक टाइम पर कि भाई टीमें खेलने से पहले खौफ खाती थी, Old Trafford पर विजिट करने से पहले टीमों की पतलून गीली हो जाती थी। वही आज, आज का माहौल है जब टीम्स हमसे वेट कर, मतलब हमारा वेट करती हैं कि हम यूनाइटेड के अगेंस्ट कब खेलेंगे। क्रिस्टल पैलेस जो हमसे 40 साल नहीं जीती वो Old Trafford पर आकर हमसे जीती और 2 साल लगातार जीती। हमने अभी Aston Villa के अगेंस्ट जैसी परफॉर्मेंस दी है वो सबको पता है क्या दी। उसके अलावा न्यूकासल जैसी टीम जो कि नाइनटीन्थ बैठी थी लीग पोजीशन पर, उसने आकर हमसे पॉइंट निकाल लिया। उसके अलावा अगर मैं नॉर्विच वाले गेम की बात करूं तो हम भले ही वो गेम जीत गए, बट नॉर्विच ने हमारी नाक में दम कर रखा था। और ये हाल जो अभी Ronaldo ने you know बयां किया है ये सबको दिख रहा है, ये कुछ नई चीज Ronaldo ने आकर नहीं बोली है, बट Ronaldo ने जिस तरह से इस चीज, इन चीजों को अनफोल्ड किया है ना, वो दिखाता है कि भाई ही seriously not happy with the way this club is being run. और Ronaldo ने पहली बार, मैं सही बता रहा हूं, यूवेंटस में भी कभी Ronaldo ने इतना ओपन स्टेटमेंट नहीं दिया था। और जो लोग ये समझ रहे हैं कि Ronaldo ने इसलिए दिया है क्योंकि वो क्लब से जाना चाहता है, नहीं, वो क्लब से प्यार करता है भाई। He, he, he seriously loves Manchester United, क्योंकि आप कभी भी उसका स्टेटमेंट सुनोगे वो कभी भी Manchester United नहीं बोलता, वो हमेशा मैनचेस्टर बोलता है। तो ये दिखाता है वो कितना कनेक्टेड है इमोशनली इस क्लब के साथ। और मु-, मुझे नहीं पता कि लोग इस, इस मैसेज को किस तरीके से रिसीव कर रहे हैं, कैसे कर रहे हैं, क्योंकि बहुत सारे मैंने डीएम्स देखे अपने इंस्टाग्राम पेज पर, you know, कि मोहक भाई मैं क्या समझूं इस चीज़ का, मैं इस स्टेटमेंट से क्या मतलब निकालूं। और मैंने उसने अप-, जो मैंने आज सुबह अपने इंस्टाग्राम में पोस्ट अपलोड किया उसमें मैंने साफ-साफ लिखा है कि he is seriously not happy with the mediocre status that the club has maintained over the last eight years, ठीक है ना। और ये चीज होती आ रही है, ये चीज सिर्फ Ronaldo के आने के बाद नहीं हुई है, ये पहले से होती आ रही थी, बट कभी प्लेयर्स ने इन चीजों को हाईलाइट करके नहीं दिया। एंड Ronaldo ऐसा प्लेयर नहीं है जो कि एक मीडियोकर you know performance के बाद सेटिस्फाई हो जाए। ये प्लेयर्स सेटिस्फाई हो जाते हैं फिफ्थ, फिफ्थ फिनिश करने के बाद, सिक्स्थ फिनिश करने के बाद, बट Ronaldo जिसने अपने करियर में कभी भी सेकंड तक एक्सेप्ट नहीं किया है, because अगर उसने सेकंड एक्सेप्ट किया होता तो आज वो इस लेवल पर नहीं होता, क्योंकि आपको हर चीज अचीव करने के लिए हार्डवर्क you know दिखाना पड़ता है, आपको हार्डवर्क पुट इन करना पड़ता है। और इस वक्त यूनाइटेड के वो प्लेयर्स नहीं कर रहे हैं वो हार्डवर्क पुट इन, वो अपना सब कुछ नहीं दे रहे हैं फील्ड पर, और इसीलिए यूनाइटेड अभी जिस कंडीशन में वो रहना डिजर्व करती है, क्योंकि इस क्लब को रन करने वाले लोग और इस क्लब के लिए खेलने वाले प्लेयर्स इस चीज को समझ नहीं रहे हैं कि ये क्लब दिन पे दिन अपनी जो, जो इंपॉर्टेंस है, अपनी जो स्टेटस है वो गंवाता जा रहा है। वो खौफ जो कभी ओपोनेंट्स के दिल में हुआ करता था, वो खौफ जो कभी ओपोनेंट फैंस के मन में हुआ करता था, वो अब नहीं है यूनाइटेड में। और सबसे ज्यादा इसमें पता है बुरा किन प्लेयर्स के लिए लग रहा है? सबसे ज्यादा बुरा लग रहा है मुझे David de gea के लिए, you know Cristiano Ronaldo के लिए, Bruno Fernandes के लिए बुरा लग रहा है मुझे, फैंस के लिए बुरा लग रहा है, स्पेशली सर एलेक्स के लिए कि उन्होंने 27 साल में जो अपनी लेगेसी खड़ी की थी, these players and this management is destroying the legacy of Sir Alex Ferguson. Cristiano Ronaldo ने जो कुछ अचीव किया था अपने फर्स्ट स्पेल में यूनाइटेड के साथ, वो ओवरशैडो हो रहा है क्योंकि हम इतना ज्यादा खराब कर रहे हैं भाई इस पॉइंट ऑफ टाइम पर। और लोग इतने बेशरम हो चुके हैं, ये पंडित इतने बेशरम हो चुके हैं कि वो सारा ब्लेम उठाकर एक ऐसे प्लेयर पे डाल देते हैं जो कि अभी भी क्लब को कैरी कर रहा है। यूनाइटेड अगर अभी चैंपियंस लीग में जिंदा है तो उसके पीछे दो रीजन, तीन रीजन है, Cristiano Ronaldo, David de Gea and Bruno Fernandes. United अगर अभी सिक्स्थ पर, सेवेंथ पर बनी हुई है तो उसके पीछे तीन रीजन है। It is the support of the fans, it is David de Gea and it is Cristiano Ronaldo. ये कोई प्लेयर अगर आकर गर्दन उठाकर, अपना सर उठाकर ये बोलना की, बोलने की कोशिश भी कर रहा है, हिम्मत भी कर रहा है, जुर्रत भी कर रहा है कि Ronaldo की वजह से ये चीजें खराब हो रही हैं, भाई तुम्हें शर्म आनी चाहिए अपने ऊपर। एक बार अपने गिरेबान में झांक कर देखो कि what you have done with this club, what you have done for this club. Players like Marcus Rashford, players like Paul Pogba, players like Anthony Martial, players like Harry Maguire, इनको शर्म आनी चाहिए ये चीजें बोलने से पहले। एंड मैं, मैं यहाँ Rashford को बैश करने नहीं बैठा, बट मैं एक चीज बता रहा हूं कि आपने जब अपने यंग प्लेयर्स को एट the age of 22 इतने ज्यादा हाई वेजेस दे रखे हैं, तो भाई डोंट एक्सपेक्ट देम कि वो आपकी बात सुनेंगे, क्योंकि आपने उनको ऑलरेडी इतना सर पर चढ़ा रखा है कि उनको पता है कि उनको ऑलरेडी आपने एक स्टार बॉय बना दिया अपने क्लब में। उनके पास इतनी ज्यादा कमांड आ चुकी है कि वो किसी भी प्लेयर्स को, किसी भी मैनेजर को कैसे भी तरीके से ट्रीट कर सकते हैं और वो बचकर निकल जाएंगे, क्योंकि आपने उनके हाथ में वो छड़ी दे रखी है कि भाई इसको घुमाओ और जिस पे बजानी है उस पे बजाओ। बट Ronaldo यहाँ तमाशा देखने के लिए नहीं बैठा है। और मैं एक और बार वीडियो के एंड होने से पहले क्लियर कर दूं कि Cristiano Ronaldo ने पूरे वीडियो में किसी भी तरीके से क्लब को डिसरिस्पेक्ट नहीं किया, किसी भी तरीके से ये नहीं बोला है कि he do not want to continue at Manchester United. उसने साफ-साफ ये बोला है कि he is not happy, और उसने ये भी बोला है कि Rangnick को टाइम देना पड़ेगा। रे-, ओले जब गया था उसने ये भी बोला है कि मुझे बहुत खराब लगा था। लोगों ने क्या किया था कि Ronaldo के सर पे पूरा मत्था मढ़ दिया था कि सिर्फ Ronaldo की वजह से ओले को जाना पड़ा, क्योंकि Ronaldo आ गया क्लब में इसलिए ओले के ऊपर प्रेशर बन गया डिलीवर करने का। नहीं, आप मेरी वीडियोस उठाकर जाकर देखना, तब भी मैंने ये चीज़ बोली थी कि सेंचो आ गया, वरान आ गया, तो अब सोल्शायर को इस सीजन मैं जज करूंगा और जज करूंगा ट्रॉफीज के बेसिस पर। और सोल्शायर कहीं दूर दूर तक ट्रॉफीज जीतते नहीं दिख रहे थे इस सीजन, इसीलिए सोल्शायर को जाना पड़ा। अभी Rangnick के सिस्टम में प्लेयर्स ढल-, ढले नहीं हैं, बट इसमें Rangnick से ज़्यादा गलती प्लेयर्स की है, क्योंकि ये आपका मेक और ब्रेक सीजन है। यहाँ पर अगर आप इन प्लेयर्स के साथ और स्पेशली Ronaldo, ब्रूनो और जितने भी इनफॉर्म प्लेयर्स हैं उनके साथ अगर आप, आप इस सीजन कुछ अचीव नहीं कर पाए तो आप कुछ नहीं कर सकते। यहाँ आप बार-बार मैनेजर के ऊपर ब्लेम डालकर बचकर नहीं निकल सकते, क्योंकि ये कहानी बहुत लंबी चल चुकी है। 8 साल से एक ही चीज रिपीट हो रही है कि बार-बार हम मैनेजर को स्केपगोट बनाकर सेट कर देते हैं, बट ये प्लेयर्स बच जाते हैं। ये चीज नहीं हो सकती भाई। कितने दिन तक और चलेगी ये चीज? आप मुझे एक क्लियर एक आइडिया दे दो कि भाई हाँ इतने दिन तक और हम ये चीज चलाने वाले हैं। ये नहीं हो सकता ना कंटिन्यू, क्योंकि आप ऑलरेडी इतनी चीजें खराब कर चुके हो। साथ ही साथ Ronaldo ने ये भी बोला है कि he is feeling better now and Aston Villa के अगेंस्ट वो होप कर रहा है कि भाई हाँ he will be involve. कोई अभी 100% न्यूज़ नहीं आई है इस बात पर कि Ronaldo खेलेगा या नहीं खेलेगा, तो अभी प्लीज कमेंट सेक्शन में ये मत पूछना कि क्या भैया Ronaldo खेलेगा, क्योंकि अभी कोई भी न्यूज़ इस, इस चीज़ से रिलेटेड नहीं आई है। मैं जिस टाइम वीडियो बना रहा हूँ तब तक मुझे कुछ नहीं पता है। अभी वीडियो अपलोड हो जाएगी, कल मैं एक नई वीडियो बनाऊंगा, उसमें मैं टीम सिलेक्शन के ऊपर और बाकी चीज़ों के ऊपर बात करूंगा। बट ये वीडियो जो मैंने बनाई है ये बेसिकली Ronaldo के इंटरव्यू से रिलेटेड थी, क्योंकि बहुत ज़्यादा चर्चा चल रही थी सुबह से और मैं चाहता था कि मैं इसको वीडियो को आराम से शांति से बैठकर बनाऊं, क्योंकि चीज़ें इतनी ज़्यादा खराब हैं क्लब में। और Ronaldo ने जो जो बात बोली है इंटरव्यू में वो बिल्कुल 110% सही बोली है। एंड you know, जब मैं बोलता हूं ना अपने वीडियो के एंड में, will always keep the red flag flying high because Manchester United will never die.
It it is because कि मुझे पता है कि भाई ये प्लेयर्स कभी ना कभी जागेंगे, एंड जब तक Ronaldo, David de gea जैसे प्लेयर्स हैं, ये इन प्लेयर्स को रियलाइज करवाते रहेंगे कि प्ले एटलीस्ट एटलीस्ट भाई play for the badge that you are wearing, किसी के लिए मत खेलो, बट वो वो लोगों को याद कर लो भाई जो उन्होंने जिन्होंने 1958 में अपनी जान गंवाई थी इस क्लब के लिए। उन लेजेंड्स को याद कर लो जिन्होंने तुमको इतना बढ़िया स्टेटस मेंटेन करके दिया इस क्लब के लिए, एंड तुम उस स्टेटस को मिट्टी में मिला रहे हो। तो ये दिखाता है भाई, और ये मेंटेलिटी जो Ronaldo की है, जो David de gea की, जो ब्रूनो की है, ये मुझे और किसी प्लेयर में नहीं दिखती, और इसीलिए क्लब सफर कर रहा है। वो चीज जो कल हम हमने देखी बार्सिलोना की साइड से, वो मुझे नहीं दिखती Manchester United में। वो चीज मुझे जो लिवरपूल में दिख रही है अब अंडर युर्गन क्लॉप, वो मुझे नहीं दिखती यूनाइटेड में। और जो चीज मुझे पेप गार्डियोला की टीम में दिखती है, वो चीज मुझे नहीं दिखती Manchester United में। और ये सच है, और सच कड़वा होता है भाई। और जिनको भी बुरा लगा ये सुनकर, तो मैं उसमें सॉरी वॉरी कुछ नहीं बोलूंगा, बट यही रियलिटी, और इसे हमें एक्सेप्ट करना पड़ेगा कि we are not good enough at the moment, we are seriously not good enough.